नमस्कार, स्वागत है आपका technicalsarthi यूट्यूब चैनल में। आज के इस video में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप कैसे अपने यूएएन यानी यूनिवर्सल अकाउंट नंबर को एक्टिवेट कर सकते हैं। दोस्तों, video शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि हमें यूएएन को एक्टिव क्यों करना होता है। यदि आपने अभी तक अपने यूएएन यानी यूनिवर्सल अकाउंट नंबर को एक्टिव नहीं किया है तब आप अपना पीएफ अकाउंट को लॉगिन नहीं कर पाओगे। यदि आप पीएफ अकाउंट लॉगिन नहीं कर पाओगे तब आप पीएफ की किसी भी सर्विस का लाभ या उपयोग नहीं कर सकते। जैसे कि पीएफ अकाउंट की पासबुक आप नहीं देख सकते, इसके साथ ही आप अपना ई नॉमिनेशन भी नहीं कर पाओगे, ना ही आप अपना ई के वाई सी कर सकते हैं। पीएफ अकाउंट का यूएएन को एक्टिव करने के लिए सबसे पहले हमें ईपीएफओ की वेबसाइट ओपन कर लेनी है। दोस्तों, इस वेबसाइट की लिंक आपको इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और साथ ही आप इस video को पूरा देखने के बाद आप अपने फ़ोन से भी अपने यूएएन यानी यूनिवर्सल अकाउंट नंबर को एक्टिव कर सकते हैं।
यहाँ पर गूगल क्रोम में epfo की वेबसाइट ओपन करने के बाद हमें सबसे पहले activate uan पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें सबसे पहले अपना uan number एंटर कर देना है। इसके बाद हमें यहाँ पर अपना आधार नंबर भी एंटर कर देना है। इसके बाद यहाँ पर हमें अपना नाम एंटर कर देना है। यहाँ पर अपना नाम एंटर करने के बाद हमें अपना डेट ऑफ बर्थ भी सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद हमें यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर भी एंटर कर देना है। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद हमें नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे यहाँ पर हमें कैप्चा कोड एंटर कर देना है। यहाँ पर कैप्चा कोड एंटर करने के बाद हमें चेकबॉक्स पर क्लिक कर देना है, नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और उसके बाद हमें गेट ऑथेंटिकेशन पिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर गेट ऑथेंटिकेशन पिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद प्रोसेसिंग में कुछ टाइम लग सकता है, हमें कुछ टाइम के लिए वेट कर लेना है। यहाँ पर कुछ टाइम वेट करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर हमारे फ़ोन नंबर पर एक ओटीपी भेज दिया गया है जो कि हमारे आधार कार्ड से लिंक है। यहाँ पर हमें अपना ओटीपी एंटर कर देना है। यहाँ पर ओटीपी एंटर करने के बाद validate OTP and activate uan वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर हमें फिर से कुछ टाइम के लिए वेट कर लेना है।
यहाँ पर कुछ टाइम वेट करने के बाद आप देख सकते हैं कि हमारा जो यूएएन है वो सक्सेसफुली एक्टिवेट हो गया है और हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर डिफ़ॉल्ट पासवर्ड भेज दिया गया है। दोस्तों, आप भी कुछ इसी प्रकार से अपने यूएएन नंबर को एक्टिवेट कर सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल या क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछें। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.